मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan GK के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan GK के ऐसे ही important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे ही important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan सरकार द्वारा शत प्रतिशत वित्त पोषित बायोगैस योजना कब लागू की गई? बहुत important question है, जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट में बताइएगा कि Rajasthan सरकार द्वारा शत प्रतिशत वित्त पोषित बायोगैस योजना जो कि किस सन के अंदर लागू की गई थी। सही उत्तर हो जाएगा 2014-15 में, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan सरकार द्वारा गिरिल लिग्नाइट पावर प्लांट की 125 125 मेगावाट की दो इकाइयों को बेचने का निर्णय कब लिया गया? बहुत important question, आप लोग याद कीजिएगा कि Rajasthan सरकार द्वारा गिरिल लिग्नाइट पावर प्लांट की 125 125 मेगावाट की दो इकाइयों को बेचने का जो निर्णय है वो लिया गया था 2016 के अंदर। डेट भी आपको पता होनी चाहिए, 14 सितंबर 2016, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, Rajasthan राज्य का तीसरा सुपर थर्मल पावर स्टेशन कहाँ लगाया गया? Rajasthan राज्य का तीसरा सुपर थर्मल पावर स्टेशन जो कि कहाँ पे लगाया गया? ये बारां में छबड़ा के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, NTPC कंपनी द्वारा Rajasthan में प्रथम गैस विद्युत परियोजना कहाँ स्थापित की गई? NTPC कंपनी के द्वारा Rajasthan के अंदर पहली गैस विद्युत परियोजना जो कि कहाँ पे स्थापित की गई? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर आंसर कॉमेंट में बताइएगा। तो NTPC के द्वारा जो Rajasthan की पहली गैस परियोजना जो कि अंता बारह में, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य की इकाई ऑयल इंडिया का कार्यालय कहाँ पे है? Rajasthan राज्य की इकाई ऑयल इंडिया का जो कार्यालय है वो कहाँ पे है? तो ये बीकानेर के अंदर है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, निम्न में से भराव क्षमता के आधार पर Rajasthan राज्य का सबसे बड़ा बांध। देखिए भराव क्षमता के आधार पे आपको कैपेसिटी के आधार पे बताना है कि Rajasthan का सबसे बड़ा बांध जो कि राणा प्रताप सागर बांध, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, निम्न में से नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन द्वारा Rajasthan में स्थापित परियोजना, नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन द्वारा Rajasthan में स्थापित कौन सी परियोजना है? तो बरसीसी ताप परियोजना, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, Rajasthan में गोपाल योजना में सामुदायिक स्वावलंबन की भावना इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? गोपाल योजना में सामुदायिक स्वावलंबन की भावना है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? कृत्रिम गर्भाधान द्वारा पशु नस्ल संवर्धन, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, टायर ट्यूब उद्योग Rajasthan में कहाँ पे स्थित है? टायर ट्यूब उद्योग Rajasthan में कहाँ पे है? तो ये कंकरौली के अंदर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan में राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए। Rajasthan में राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान जो कि जयपुर के अंदर है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य में अंगूरों का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? अंगूरों का सर्वाधिक उत्पादन जो कि किस जिले में होता है? श्री गंगानगर के अंदर, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan में भारत का सबसे बड़ा कृषि फार्म, Rajasthan के अंदर इंडिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म जो कि किस जगह पे? श्री गंगानगर के अंदर है। गंगानगर में कहाँ? सूरतगढ़ के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में सर्वप्रथम सेब की खेती कहाँ पे प्रारंभ हुई थी? Rajasthan के अंदर सबसे पहले सेब की खेती जो है किस स्थान पे की गई? माउंट आबू के अंदर, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, हकरा Rajasthan की किस नदी के मैदानी क्षेत्र को इस नाम से जाना जाता है? हकरा एक जो नाम है स्थानीय भाषा में, Rajasthan की किस नदी के मैदानी क्षेत्र को इस नाम से जाना जाता है? यानी नदी का नाम आपको बताना है, उस नदी के जो मैदानी क्षेत्र है उसे हकरा कहा जाता है। घग्गर नदी के मैदानी क्षेत्र, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, कुंभलगढ़ राजसमंद से गोगुंदा उदयपुर के मध्य में स्थित पठार को किस नाम से जाना जाता है? एग्जाम में प्रश्न बन चुका है, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो कुंभलगढ़ राजसमंद से गोगुंदा उदयपुर के मध्य जो पठार है उसे कहा जाता है भोराट का पठार, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan के जिले बांसवाड़ा डूंगरपुर के मध्य भूभाग को क्या कहा जाता है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर के मध्य जो भूभाग है उसे किस नाम से जाना जाता है? किस स्थानीय भाषा में जो है किस नाम से पुकारा जाता है? मेवल कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, उदयपुर में स्थित अरावली पर्वत में तस्वीरनुमा पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? उदयपुर में स्थित अरावली पर्वत में तस्वीरनुमा पहाड़ियां हैं उसे स्थानीय भाषा में गिरवा कहा जाता है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan में सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है? Rajasthan के अंदर सबसे कम बारिश जो है जैसलमेर के अंदर होती है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, Rajasthan में मार्बल नगरी के नाम से मशहूर शहर कौन सा है? Rajasthan के अंदर मार्बल नगरी के नाम से मशहूर सिटी कौन सी है? ठीक है, किस सिटी को मार्बल नगरी कहा जाता है? या फिर आप कह सकते हैं संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी एशिया की।
किशनगढ़। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, श्री तेजाजी धाम सुरसुरा Rajasthan के किस जिले के अंदर है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग याद कर लेना, एग्जाम में प्रश्न बन चुका है। श्री तेजाजी धाम सुरसुरा Rajasthan के अजमेर जिले के अंदर है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, Rajasthan में झीलों की नगरी किस सिटी को कहा जाता है? झीलों की नगरी जो है Rajasthan के अंदर किस सिटी को कहा जाता है? जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। तो उदयपुर को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, Rajasthan में किन दो जिलों में होके कर्क रेखा गुजरती है? Rajasthan के किन दो जिलों से होके कर्क रेखा गुजरती है? एग्जाम में प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। आज के वीडियो में वही important question है जो या तो एग्जाम में कई बार पूछे गए या फिर आगे पूछे जा सकते हैं। सारे आप लोग याद कर लेना, वीडियो दोबारा देख लेना। तो कौन से दो जिले जिनसे कर्क रेखा गुजरती है? तो एक बांसवाड़ा हो गया, दूसरा डूंगरपुर। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निर्धूम उद्योग कहलाता है। निर्धूम उद्योग जो है किस उद्योग को कहते हैं? पर्यटन उद्योग को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। चौबीस की बात करते हैं, Rajasthan जिले में मानपुरा माचेड़ी विकसित किया गया। Rajasthan जिले में मानपुरा माचेड़ी विकसित किया गया किसके रूप में? लेदर कॉम्प्लेक्स के रूप में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, Rajasthan का अन्न भंडार किस जिले को कहते हैं? Rajasthan का अन्न भंडार कहा जाता है श्री गंगानगर को अन्न का कटोरा। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आंसर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan में कपास को ग्रामीण भाषा में किस नाम से जाना जाता है? Rajasthan को, Rajasthan के अंदर कपास को ग्रामीण भाषा में किस नाम से पुकारा जाता है, या फिर कपास को स्थानीय भाषा में किस, किस भाषा में, सॉरी स्थानीय भाषा में किस नाम से जानते हैं? तो सही उत्तर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि पच्चीस में से यहाँ पे कितने सही ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई डाउट और राय या सुझाव देना हो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है लाइक कर देना और चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे ही important question के वीडियो रोजाना मिलते रहेंगे। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, best of luck, bye bye.